नमस्कार दोस्तों, अभी हम लोग पढ़ेंगे class 8 hindi बसंत बुक से चैप्टर फाइव Kya nirash hua jaye. इसके लेखक जो है ना हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं। तो इसमें हमको ये पता चलेगा क्या हमको निराश होना चाहिए, उदास होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। तो देखिए लेखक इसमें बताते हैं कि उनका मन जो है ना कभी-कभी दुखी हो जाता है। क्यों दुखी हो जाता है कि जो भी न्यूज़पेपर वगैरह है उसमें हम क्या पाते हैं कि उसमें कोई किसी को ठग रहा है, कोई डकैती कर रहा है, कोई चोरी कर रहा है, कोई तस्करी कर रहा है या करप्शन के जो न्यूज़ है ना उसमें भरे हुए रहते हैं। और हम आए दिन देखते हैं कि जो हमारे बड़े-बड़े नेता लोग हैं वो लोग एक दूसरे के ऊपर आरोप और आरोप के जवाब में प्रत्यारोप ऐसा लगाते रहते हैं कि ऐसा लगने लगता है कि हमारे देश में कोई भी ईमानदार आदमी अब नहीं रह पाएगा। इससे क्या हो रहा है कि हर व्यक्ति को अब हम लोग एक शक की निगाह से देख रहे हैं। साथ ही साथ हमको ऐसा लगता है कि कोई व्यक्ति जितने भी ऊंचे पद में बैठा हुआ है ना उतना ही अधिक उसमें बुराइयां हैं, कमजोरियां हैं या दोष है, ऐसा हमको मीडिया के द्वारा दिखाया जाता है। लेखक आगे बता रहे हैं कि एक बार बहुत बड़े आदमी ने उनको एक बार कहा था कि इस समय सुखी वही है जो कुछ नहीं करता, माने जो निठल्ला बैठा रहता है ना वही सुखी है। यदि कोई कुछ करेगा ना तो लोग उसमें बुराइयां कमजोरियां खोजने लगते हैं और ऐसा करते करते लोग क्या करते हैं, उनके सारे गुणों को भुला देते हैं और जो भी थोड़ा बहुत उनका दोष रहता है ना उनको इतना बढ़ा चढ़ा कर दिखाते हैं कि जैसे वही उनका पहचान हो। मतलब आप किसी की बुराइयों को ऐसा दिखा देते हैं कि अच्छाइयाँ उसमें छुप जाती हैं। लेखक आगे बताते हैं कि दोष किसमें नहीं होते। आप ही सोचो, दोष तो आप में है, मेरे में है, सब में होता है। यही कारण है कि हर आदमी दोषी जो है ना अधिक दिख रहा है आज के समय में, उसमें गुण हमको कम दिखाई देते हैं या बिल्कुल ही दिखाई नहीं देते हैं। अगर स्थिति वास्तविक में ऐसा है तो ये बहुत ज़्यादा चिंता का विषय बना हुआ है। लेखक आगे बोल रहे हैं कि क्या इसी प्रकार के भारत का सपना जो है ना बाल गंगाधर तिलक ने या महात्मा गांधी ने देखा था? क्या रविन्द्रनाथ ठाकुर ने और मदन मोहन मालवीय ने इसी महान संस्कृति और सभ्य भारतवर्ष के लिए उन्होंने सपना देखा हुआ था और इसी के गहराई में वो डूबे हुए थे? क्या यही वो देश है जिसमें आर्य, द्रविड़, हिंदू और मुसलमान, यहाँ तक कि यूरोपीय और भारतीय आदर्श जो है ना इस प्रकार के मिले हुए हैं जैसे कि मानव का महासमुद्र हो? क्या यह आज सूख गया है? लेखक बोलते हैं कि उनका मन कहता है ऐसा नहीं हो सकता। जो महान हमारे पुराने ऋषि मुनि थे उनके सपनों का भारत जो है ना वो बहुत ही अच्छा है, इसमें ईमानदार लोग, सज्जन लोग हैं और आगे जाके भी सच्चे और अच्छे लोग इसमें रहेंगे। लेखक आगे जाके वास्तविकता को स्वीकार करके यहाँ पे बता रहे हैं कि वर्तमान में कुछ ऐसा माहौल है, कुछ ऐसी परिस्थितियाँ हैं कि जो व्यक्ति ईमानदारी से कठिन मेहनत करके अपना परिवार चला रहा है वो बिल्कुल बेबस है और ये जो भोला भाला जो डेली मेहनत करने वाला व्यक्ति है ना वही इस व्यवस्था में फंसा हुआ है और वही पीस रहा है। जबकि जो लोग झूठे हैं, मक्कार हैं, गद्दार हैं, ऐसे लोग जो रोजगार कर रहे हैं ना उनका धंधा जो है यहाँ पे फल फूल रहा है। माने बेईमानी करने वाले को यहाँ पे ज़्यादा मेहनताना मिल रहा है और ईमानदारी के साथ जीने वाला जो है ना वो ज़िंदगी की लड़ाई में पीस रहा है। यहाँ पे अब ईमानदारी को मूर्खता माने जाने लगा है, माने मूर्खता का जो पर्यायवाची है ना वो ईमानदारी हो चुका है और सच्चाई जो है ना केवल डरने वाले लोग और बेबस लोगों के हिस्से में ही आया हुआ है, ऐसा आज के डेट में प्रतीत होता है। इस प्रकार की स्थिति में ना जो जीवन के महान मूल्य हैं उनके ऊपर भी लोगों का विश्वास अब हिलने लगा है।
आगे लेखक बता रहे हैं कि भारत में लोग जो हैं मन की शांति को, मन के अंदर के गुणों को बहुत अधिक स्थिर भाव से देखते हैं, उसी को अपना परम उद्देश्य मानते हैं, उसी को अपना अंतिम लक्ष्य मानते हैं। यहाँ पे जो आध्यात्मिकता है वो इतना महत्वपूर्ण है कि कभी भी भारत में भौतिक वस्तुओं के संग्रह को, माने फिजिकल प्रॉपर्टी के इकट्ठा करने को महत्व नहीं दिया गया है। लेकिन वर्तमान में क्या हो रहा है कि यदि हम लोग लोभ, काम, क्रोध, मोह, इनको अगर हम, जो कि हमारे अंदर में स्वाभाविक रूप से विद्यमान होते हैं, इनको हम ज़िंदगी के उद्देश्य बना लें तो क्या होगा, और मन और बुद्धि को उनके इशारे पे छोड़ दें, तो ये बहुत ही बुरा प्रकार का आचरण होगा, बहुत ही बुरा प्रकार का व्यवहार होगा। इससे क्या होगा कि हमारी जो ये भौतिक इच्छाएं हैं वो बढ़ने लगेंगी और हमारा समाज जो है ना बहुत ज़्यादा विषाक्त हो जाएगा। तो इसी कारण से लेखक यहाँ पे बोलते हैं कि भारतवर्ष में रहने वालों को भारतीय संस्कृति को, आध्यात्मिकता को छोड़ना नहीं चाहिए और लेखक ने उसको उचित नहीं माना है। उनके बजाय उनको हमेशा एक संयम के साथ में, एक शांति के साथ में, शांति के बंधन में बंद कर रहना चाहिए। काम, क्रोध, मद, लोभ, मोह, इसके चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए। इसका लेखक तर्क देते हैं कि भूख की उपेक्षा तो नहीं की जा सकती, सही है, जो भूखा है वो तो खाना खाएगा, यहाँ तक कि कोई बीमार है तो उसको दवा देने की भी उपेक्षा नहीं की जा सकती, लेकिन गुमराह को ठीक रास्ते पे ले जाने के उपायों की उपेक्षा जो है ना, इसको भी नहीं की जा सकती। तो यहाँ पे देखिए गुमराह कौन हो रहे हैं, हम लोग हो रहे हैं, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा भौतिकवादी होते जा रहे हैं और आध्यात्मिकता के मार्ग को छोड़ते जा रहे हैं, तो इसकी भी उपेक्षा हमको नहीं करनी चाहिए। लेखक इस भौतिकता के प्रभाव को यहाँ पे बता रहे हैं कि हमारे देश में ऐसे अनेक कायदे कानून बनाए गए हैं जिससे कृषि, उद्योग, वाणिज्य, शिक्षा और स्वास्थ्य इनको अधिक उन्नत किया जा सके और सुचारू बनाया जा सके, जिसके कारण क्या होगा कि जो करोड़ों करोड़ों गरीब लोग हैं ना, उनकी गरीबी को दूर किया जाएगा। लेकिन हो क्या रहा है कि जिन लोगों को इन कार्यों में लगना है उनका मन अब पवित्र नहीं रहा। वो लोग क्या है, अपने लक्ष्य को भूल के भ्रष्ट हो चुके हैं और केवल केवल अपने सुख सुविधा और अपने विकास के ऊपर ज़्यादा ध्यान देने लगे हैं। आगे लेखक बता रहे हैं कि भारत में कानून और धर्म जो है ना एक ही समान माना जाता था, लेकिन वर्तमान में क्या हो रहा है कि धर्म और कानून अलग हो चुका है। लोग धर्म को धोखा नहीं देते हैं लेकिन कानून को धोखा देते हैं। इसके कारण जो लोग धर्म भीरु हैं, धर्म को नहीं मानने वाले हैं, वो कानून की कमजोरियों का फायदा उठाने में तनिक भी संकोच नहीं करते। लेकिन इस बात के प्रमाण आज भी खोजे जा सकते हैं कि समाज का ऊपरी वर्ग चाहे जो भी कर रहा हो, लेकिन भीतरी भीतर हम पाएंगे कि भारत में ना धर्म आज भी कानून से काफ़ी बड़ा चीज़ है। अभी भी लोग उसी सज्जनता के साथ, उसी सच्चाई के साथ सेवा करने में, ईमानदारी करने में, सच्चाई को मानने में और आध्यात्मिकता के मूल्यों को अपनाए हुए हैं। ये भले ही हमको दबे हुए लगते हैं लेकिन ये नष्ट नहीं हुए हैं। आज भी मनुष्य मनुष्य से प्रेम करता है, महिलाओं का सम्मान करता है, झूठ और चोरी को गलत समझता है, यहाँ तक कि दूसरों की पीड़ा पहुँचाने को वो पाप मानता है। हम अपने व्यक्तिगत जीवन से और किसी भी आदमी के व्यक्तिगत जीवन से इस चीज़ के अनुभव को सिद्ध कर सकते हैं। भले ही समाचार पत्र में हम जो भी भ्रष्टाचार पढ़ें, उसके लिए क्या होता है, हमारे मन में गहरा आक्रोश पैदा होता है, जिससे ये चीज़ साबित हो जाता है कि हम इन चीज़ों को गलत मानते हैं। समाज में हम उन तत्वों को नहीं पसंद करते जो गलत तरीके से हासिल किए गए रहते हैं। मान लीजिए कोई व्यक्ति भ्रष्टाचार के द्वारा, चोरी के द्वारा धन अर्जित कर लेता है, तो आज भी हम उसको बुरा मानते हैं, क्योंकि हमारा धर्म जो है ना उसको बुरा बोलता है। दोषों का पर्दाफाश करना ना या दोषों को बताना कोई बुरा बात नहीं है। बुराई कब होता है? जब हम किसी के व्यवहार के गलत बात को बताएं और उसमें रस लेने लगें।
साथ ही साथ उसके बुराइयों को तो बताएँ, लेकिन बताने के बाद उसका समाधान ना बताएँ। केवल दोषों को उद्घाटन करना ही आज के डेट में हमने अपना कर्तव्य मान लिया है। बुराई में रस लेने को लेखक बहुत बुरा बात मानते हैं, तो बोलते हैं कि अगर आप बुराई में रस ले रहे हैं तो साथ में अच्छाई में भी उतना ही रस लें। आप क्या करते हैं, केवल बुराई को उजागर करते हैं, उसकी अच्छाई को नहीं बताते। तो अच्छाई को उजागर न करना लेखक के अनुसार और भी बुरी बात है, क्योंकि हमारे आसपास बहुत सारी ऐसी घटनाएँ होती हैं जिसमें लोग काफ़ी अच्छा काम करते हैं। उस अच्छाई को अगर हम बताएंगे तो लोगों के मन में एक अच्छा प्रभाव पड़ेगा, मानवता जगेगा और अच्छी भावनाओं का विकास होगा। लेकिन वस्तुतः हम ऐसा नहीं करते। लेखक आगे बताते हैं कि एक बार रेलवे स्टेशन पर टिकट लेते समय उन्होंने दस के बजाय सौ रुपये का नोट दे दिया और जल्दी जल्दी गाड़ी पे आके बैठ गए। थोड़ी देर बाद क्या देखते हैं कि जो टिकट बाबू है ना, वो सेकंड क्लास के डब्बे पे हर आदमी के चेहरे को पहचानते हुए आता है और उनको पहचान लेता है और बहुत ही विनम्रता से, सज्जनता से नब्बे रुपये उनके हाथ पर रख देता है और बोलता है कि बहुत बड़ी उससे गलती हो गई और आपने भी नहीं देखा और मैंने भी देखा। और इस प्रकार से लेखक देखते हैं कि जो सामने वाला टिकट का बाबू है ना, उसके चेहरे पे एक विचित्र प्रकार का संतोष रहता है, संतुष्टि रहता है और लेखक जो है चकित हो जाते हैं कि वो सोचते हैं कि इस भ्रष्ट दुनिया में ऐसे भी लोग हैं। इसी कारण से लेखक कहते हैं कि कैसे वो माने कि दुनिया से सच्चाई, ईमानदारी जो है ना गायब हो गया है। अनेक प्रकार की अवांछित घटनाएं होती भी हैं, लेकिन ठगी और वंचना की अनेक घटनाएं और अधिक शक्तिशाली होती हैं कि लोगों को ऐसा लगने लगता है कि चीज़ें ऐसी ही हो रही हैं। एक बार की वो घटना बताते हैं कि बस में यात्रा कर रहे थे, तब उनकी पत्नी थी, उनके तीन बच्चे भी थे। बस जो है ना कुछ कुछ ख़राब थी और रुक रुक कर चल रही थी। आठ किलोमीटर जाने के बाद एक निर्जन सुनसान में बस जो है ना खड़ी हो गई, ख़राब हो गई। रात के कोई दस बजे होंगे। यात्री लोग काफ़ी ज़्यादा घबरा गए, कंडक्टर उतर गया और एक साइकिल लेकर वो चलता बना। अब लोगों को शक होने लगा कि उनको धोखा दिया जा रहा है। बस में जो बैठे लोग हैं ना, अब देखो इस प्रकार के वातावरण में क्या होता है, लोग अपने अपने तरीके से अलग अलग प्रकार की संभावनाएं प्रकट करने लगते हैं। तो लोगों ने भी बात करना शुरू कर दिया। कोई बोल रहा है कि यहाँ पे डकैती होता है, दो दिन पहले ही एक बस को लूट लिया गया है और परिवार वाले व्यक्ति केवल लेखक थे और बच्चे जो है ना प्यास के मारे पानी पानी चिल्ला रहे थे और पानी का वहाँ पे कोई अता पता नहीं था और ऊपर से आदमी लोग और डर को बढ़ा रहे थे। यहाँ पे देखिए इस घटना को बताया गया है कि किस प्रकार से जो कंडक्टर है ना वो जा रहा है। अब यहाँ पे देखिए कुछ नौजवान क्या करने लगते हैं कि ड्राइवर को पकड़कर मारने पीटने का वो लोग उपाय करने लगते हैं। इससे ड्राइवर जो है डर जाता है, लोग उसको पकड़ लेते हैं। वो बड़े ही बेबस होकर ये जो लेखक है उनकी ओर देखने लगता है और बोलता है कि हम लोग बस को सुधारने का कोई उपाय कर रहे हैं, आप मेरे को बचा लीजिए, लोग मारेंगे। तो डर तो लेखक के मन में भी था, लेकिन उसका बेबसी की मुद्रा को देखकर वो यात्रियों को समझाते हैं कि मानना जो है ठीक नहीं है। लेकिन यात्री इतने घबराए हुए थे कि उसकी बात को सुनने को तैयार नहीं हुए। कहने लगे कि इनकी बातों पे मत आइए, धोखा दे रहा है। मतलब अब यात्री शक कर रहे हैं कि ये ड्राइवर और कंडक्टर जो इनको धोखा दे रहे हैं और कंडक्टर जो है ना वो डाकू को लेने के लिए गया हुआ है। इसलिए यहाँ पे लिखा है कि कंडक्टर को पहले ही डाकू के यहाँ भेज दिया है। और यहाँ पे देखिए एक मारने पीटने का सीन दिखा रहा है। अब यहाँ पे लेखक बता रहे हैं कि वो भी काफ़ी डरे हुए थे, लेकिन उन्होंने जैसे तैसे करके ड्राइवर को मारपीट से बचाया। इस प्रकार से डेढ़ घंटा बीत गए। उनके बच्चे जो है ना भोजन और पानी के लिए काफ़ी ज़्यादा व्याकुल हो रहे थे, परेशान हो रहे थे और उनकी पत्नी और खुद लेखक का हालत जो है ना बहुत ख़राब था।
लोग जो है ना ड्राइवर को मारे तो नहीं, लेकिन उसको एक जगह घेर के रखे हुए थे। अगर कोई भी दुर्घटना होती तो सबसे पहले ड्राइवर को मारना ही उन्होंने उचित समझा हुआ था। और लेखक जो गिड़गिड़ा रहे थे, उनके आगे विनती कर रहे थे, उसका खास असर उनके ऊपर नहीं पड़ा था। उस समय लेखक क्या देख रहे हैं कि खाली बस चला आ रहा है और उसमें जो बस का कंडक्टर है ना, वो भी बैठा हुआ है और आते ही बोलता है कि अड्डे से जाकर, मैंने बस स्टेशन से जाकर वो एक नया बस लाया हुआ है, उसमें आप लोग बैठ जाइए क्योंकि ये पुरानी बस अब चलने लायक नहीं है। फिर देखिए वही कंडक्टर जो है ना लेखक के पास एक लोटे में पानी और थोड़ा सा दूध लेकर आता है और बोलता है कि पंडित जी, ये जो बच्चे रो रहे थे ना, वो मुझसे देखा नहीं गया, मेरे को वहाँ पे दूध मिल आया और मैं उसको लेता आया। फिर यात्रियों में ना जान आ जाती है और सब उसको धन्यवाद देखते हैं। लोग जो है ना ड्राइवर से माफ़ी मांगते हैं और 12 बजे से पहले पहले लोग बस स्टैंड पहुँच जाते हैं। तो इस प्रकार से लेखक का कहना है कि वो कैसे मान लें कि मनुष्यता जो है ना आज के समय में भी समाप्त हो गया है, कैसे मान लें कि लोगों के अंदर में दया मया अब नहीं है। जीवन में हमारे ऐसी कई घटनाएं होती हैं, लेखक के साथ भी हुई हैं, जिनको लेखक कह रहे हैं कि वो भूल नहीं सकते। लेखक आगे बताते हैं कि वो ठगे भी गए हैं, धोखा भी खाए हैं, लेकिन बहुत ही कम जगहों पे उनको विश्वासघात नाम का चीज़ मिला है। इसीलिए लेखक यहाँ पे मानते हैं कि जो ठगी हुई है, धोखा हुआ है ना, उनका हिसाब नहीं रखना चाहिए। जो भी धोखा आपने खाया उसको भूल जाइए। अगर ज़्यादा इसको हिसाब रखेंगे तो जीवन बहुत ज़्यादा कष्टदायी हो जाएगा, क्योंकि हमारे जीवन में ऐसी घटनाएं भी कम नहीं हैं, लेखक के जीवन में भी ऐसी घटनाएं कम नहीं हैं जहाँ पे लोगों ने अकारण आके उनकी मदद की है। जब वो निराश हुए हैं तो उनके मन को सांत्वना दिया है, उनकी हिम्मत को बढ़ाया है। वो याद दिलाते हैं कि कवि और रविन्द्रनाथ ठाकुर जो है ना अपने प्रार्थना गीत में भगवान से प्रार्थना करते हुए लिखते हैं कि संसार में यदि नुकसान ही उठाना पड़े, मतलब आपको हमेशा हानि ही आना हो, धोखा ही खाना पड़े, आप हमेशा धोखा ही खाते रहें, तो भी इन परिस्थितियों में हे प्रभु मेरे को ऐसी शक्ति दो कि मैं तुम पे संदेह ना करूं। मतलब संदेह करने से समस्या का समाधान नहीं होगा। यहाँ पे लेखक यही बताना चाहते हैं कि कुत्ता यदि आपको काट दिया तो आप कुत्ते को काटेंगे तो आप में और कुत्ते में अंतर नहीं होगा। इसीलिए अविश्वास का जवाब विश्वास है। इसी कारण से मनुष्य को जो बनाई हुई विधियां हैं ना, वो गलत नतीजों पे पहुंच रही हैं, इनको बदलना होगा। आज जो हमारे तरीके हैं, आज जो हमारे जीने का अंदाज है, जो हमारा सोच है ना, हमको गलत जगह ले जा रहा है, इनको तुरंत परिवर्तन करने का ज़रूरत है। और आने वाले दिन में हम पाएंगे कि इनमें बदलाव किया जाएगा, क्योंकि यहाँ पे उनका मानना है कि आशा जो है ना अभी भी बुझा नहीं है, अभी भी लोग अच्छे हैं, लोग अच्छी चीज़ों को आगे बढ़ाना चाहते हैं और इस महान भारत में इसको बनने की और इसको पाने की संभावना जो है ना हमेशा बनी हुई है और बनी रहेगी। इसीलिए लेखक यहाँ पे मान रहे हैं कि उनको अब निराश होने की जरूरत नहीं है। तो आशा करता हूँ ये जो मेरा एक्सप्लेनेशन है आप लोगों को बहुत ज़्यादा उपयोगी लगा होगा। आप लोग कमेंट करके जरूर बताएंगे। Thank you for watching.